दोस्तों कभी आपको WhatsApp पे कोई image किसी को send करनी है और आपको उस image पे कोई text लिखा वा आपको एक particular text को mark करके आपको उसको बताना है कि वही इस text के बारे में मैं बात कर रहा हूं या इस message के बारे में मैं बात कर रहा हूं तो वह आप कैसे करेंगे वह मैं आज आपको बताने व टेक पर तो चलिए फिर दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों मान लीजिए आपको कोई image send करनी है मार्क करकर तो उसके लिए हमें गैलरी बन जाना पड़ेगा गैलरी में जाकर हम कोई भी image select कर लेंगे अब हमने यह image select कर लिया है अब हमें से इसको मान लीजिए हमारे को इसकी तीसरी चोती लाइन को मार्क करना है हमें जिससे की हम जिसको यह image भीज रहे हैं उसे समझ में यहां से इसको जो है डूडल बजाएंगे और डूडल बजाकर यह वाला जो option है यह कर वाला इसको select रहन देंगे अगर हमें underline करना है तो हम line भी खिश सकते हैं box बनाना है तो हम box भी बना सकते हैं इसी से और यहां से color हम select कर सकते हैं तो चलिए भी मैं फिलाल यही ले ले option और देखे यह मैंने ले लिया है अब इसके बाद हम यहां से image को थोड़ा बढ़े कर देते हैं और मान लीजी हमें यहां पर यह वाली line को select करना है तो यहां से हम इसको ऐसे करके ऐसे mark लगा लेंगे और यह mark जो हमारा लग गया है अब यहां से हम इसको tick पे click करेंगे इस option आजाएगा और save कर लेंगे से अब यह हमारी image देखे save हो गई है अब यहां से हम इसको जाकर WhatsApp पे जाएंगे और जिसको हमें भेजनी होगी उस पर जाकर हम इसे send कर देंगे तो देखे यह आ गई है image हमारी mark वाली इसे यहां से हमने send कर दिया है तो यह देखे यह गई image त इसी को तो आप वो भेज सकते हैं असानी से तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा बहुत ही चोटा वीडियो था तो ऐसे ही नए नए चीजे में आपके लिए आता रहूंगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा Connect on Tech YouTube चैनल इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ इसाथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना जिससे कि आपको मेरे नए वीडियो के लेटस्ट नोटिफिकेशन मिल सकेंगे टाइम टू टाइम तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू और बाइबाए